hello my friends, मैं पायल और आपका स्वागत है Cook_with_Payal में। और आज की जो रेसिपी है ना, बहुत ही हेल्दी और बहुत ही टेस्टी रेसिपी है। और बिल्कुल आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ mix veg paratha की रेसिपी जो not stuff है। बिल्कुल सिंपल मेथड से हम ये पराठे बनाएँगे और बहुत ही ये सॉफ्ट और बिल्कुल स्पाइसी होते हैं खाने में। और बिल्कुल आप इसे लंच बॉक्स में, breakfast में, किसी भी टाइम पे बना सकते हैं। बहुत ही ईज़िली, बहुत ही क्विक ये बन जाते हैं और बहुत ही हेल्दी होते हैं। तो चलिए फटाफट से देख लेते हैं इसकी रेसिपी। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो इसे सब्सक्राइब करिए और पास ही में बेल आइकन को प्रेस। तो फ्रेंड्स, वेज paratha बनाने के लिए यहाँ पे मैंने लिया हुआ है तीन कप व्हीट फ्लावर। आप इसमें ऐड कर सकते हैं रागी का और ओट्स का भी फ्लावर, इसे और भी हेल्दी बनाने के लिए। टेस्ट के अकॉर्डिंग हम इसमें डालेंगे सॉल्ट और हल्दी पाउडर, जो इसे एक बहुत ही बढ़िया कलर देगा। साथ में स्पाइसनेस के लिए इसमें मैं रेड चिली पाउडर ऐड कर रही हूँ और इसे बहुत ही बढ़िया स्वाद देगा हमारा अजवाइन। तो अजवाइन को हाथ से आप थोड़ा सा क्रश कर लें और उसके बाद इसमें ऐड कर दें। और साथ ही में मैंने एक इंच अदरक का टुकड़ा, दो चार जौ लहसुन और दो तीन हरी मिर्ची को लेकर एक बहुत ही बढ़िया फाइन पेस्ट रेडी कर लिया है, वो इसमें हम ऐड करेंगे। इससे बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है पराठे का। तो बिल्कुल जब भी आप वेज paratha बनाएं तो आटे में ये डालना मत भूलिएगा। अपनी सब्जियां ऐड कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने कैरेट, कैबेज इन सबको कद्दूकस कर लिया है और इसका बिल्कुल पानी निथार दिया है, एक्स्ट्रा मॉइस्चर इसमें बिल्कुल भी नहीं है। धुल के मैंने काफ़ी देर तक रख दिया था। साथ में इसमें हम स्पिनच ऐड करें, कटा हुआ पालक ऐड करेंगे और फ्रेश हरा धनिया इसमें हम ऐड करेंगे, जो इसे बहुत ही बढ़िया फ्लेवर देगा। अब हम इन सब का मिला के बिल्कुल अच्छा सा डो रेडी कर लेते हैं। डो बनाने के बाद देखिए इस तरीके से हम छोटे-छोटे पेड़े बना लेंगे और अब हम इसे बेल लेते हैं। तो इसमें मैंने वेज डाला है ना, तो पानी बहुत ही कम लगा जब डो मैंने इस, इस, इसका जो बनाया। और जब आप इसको बेलें ना तो थोड़ा सा आपको डस्ट करना पड़ेगा फ्लावर से, क्योंकि काफ़ी ये चिपकता है। तो इसकी सिक्योरिटी के लिए हम थोड़ा सा परथन ज़्यादा यूज़ करेंगे इसमें। तो इस तरीके से हम इसे उलट पुलट कर बेल लेते हैं ताकि ये बिल्कुल चिपके ना। तो देखिए हमारे पराठे बिल्कुल रेडी हैं। अब इसे तवे पे सेक लेते हैं बढ़िया घी लगाकर और लीजिए बन के रेडी हो जाएगा। बहुत ही टेस्टी और healthy paratha और बच्चों के लिए बहुत ही बढ़िया paratha है ना। जो बच्चे आना करना आनी करते हैं, बिल्कुल सब्जियां नहीं खाते, उनके लिए ये बहुत ही बढ़िया paratha है। आप चाहें तो इसमें बारीक कटे हुए प्याज, पनीर और भी बढ़िया सब्जी जो आपको या आपके बच्चों को पसंद हो इसमें ऐड कर सकते हैं। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप इसमें क्या-क्या वेज ऐड करना चाहते हैं। तो देखिए बिल्कुल हमारा गोल्डन ब्राउन बनकर रेडी है और बहुत ही सॉफ्ट ये पराठे बनते हैं क्योंकि हमने इसमें कोई भी मोयन वगैरह बिल्कुल भी ऐड नहीं किया हुआ है और साथ में बहुत ही टेस्टी भी लगते हैं। अचार, सॉस किसी के साथ भी आप इसे सर्व कर सकते हैं और इसको एंजॉय कर सकते हैं। टिफ़िन में बिल्कुल लंच बॉक्स में आप इसे बच्चों को दे सकते हैं या कहीं भी जाना हो, बिल्कुल ट्रैवल करना हो तो भी आप इस तरीके से बनाकर आप इसे ले के जा सकते हैं। बहुत ही हेल्दी और बहुत ही टेस्टी होते हैं। तो इसे एक बार आप ज़रूर बनाकर ट्राई करिएगा। I am sure आप लोगों को ये बहुत ही पसंद आने वाला है और बिल्कुल ऐसी ही टेस्टी रेसिपीज़ के लिए मेरे साथ बने रहिए।